मध्यप्रिदेश के पन्ना में बागो के लिए प्रसिद्ध टाइगर रिजर्व से एक अच्छी खबर सामने आई टाइगर रिजर्व में अब बागो के साथ हातियों का भी कुनबा बढ़ने लगा है टाइगर रिजर्व में हतनी केनकली ने एक नर हाति को जन दिया इस नन्हे हाती का वजन लगभग 100 किलोग्राम है। यहां हातियों की कुन्बे में एक नए और नन्हे महमान के आजाने से खुशी का महौल है। इस नन्हे महमान के आने पर टाइगर रिजर्व में हातियों की संख्या बढ़कर सोला हो गई है। वहीं हातियों की देखड़े करने वाले PTR के महावत और प्रवंधन में बच्चे के स्वास्त को लेकर चिंता जाहिर की है। दर असल आपको बता दें कि नन्हा हाती अंदरूनी चोट के कारण खड़ा नहीं हो पा रहा है। हाति के बच्चे का शुरुवाती इलाज पन्ना टाइगर रिजर्व के डॉक्टरों की टीम की निगरानी में हुआ। स्कूल फॉर वाइललाइफ और फॉरेंसिक हेल्थ की 5 सदस्तिय डॉक्टरों की टीम को बुलाया गया है। वहीं आपको ये भी बता दें कि पन्ना टाइगर रिजर्व के अनुभवी महावतों की टीम और डॉक्टर लगातान नहीं हाती की निगरानी और इलाज कर रहे हैं। फिलहाल हाती खड़न ही हो पा रहा है लेकिन उमीद है कि जल्द ही वह चलने लगेगा। समचाय प्लेस के लिए पन्ना से अमिच सिंग राठोर की रिपोर्ट।